हेलो बच्चों, आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल पे। आज के इस वीडियो में हम वार्षिक मूल्यांकन वर्कशीट 2021-22 प्रोजेक्ट कार्य खंड ब कक्षा आठवीं संस्कृत विषय के 40 अंक के लिए सभी प्रश्नों के उत्तर देखेंगे। तो सबसे पहले वीडियो को लाइक करें और सब्सक्राइब की बटन दबाना बिल्कुल भी ना भूलें, जिससे आपको आने वाले समय में और कक्षा आठवीं की वार्षिक परीक्षा से संबंधित सभी पेपर और महत्वपूर्ण प्रश्न मिल सके। ठीक है, आपके साथ में जितने भी बच्चे पढ़ते हो कक्षा आठवीं के, उन सभी को वीडियो शेयर करें, जिससे सभी स्टूडेंट्स की हेल्प हो। इसके अलावा वीडियो को लाइक भी करें। ठीक है, इसकी यदि आप पीडीएफ डाउनलोड करना चाहते होगे पूरे सॉल्यूशन की, तो इसके लिए आपको क्या करना है, गूगल पर सर्च करना है W W dot board Jankari dot com, जहां पर आपको इसकी पीडीएफ भी मिल जाएंगी। ठीक है, आप इसको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में से भी क्लिक कर कर डाउनलोड कर सकते हैं। तो वार्षिक मूल्यांकन में सबसे पहले यहाँ पर आपको रोल नंबर अंक में भरना है। देखिए कैसे अंक यहाँ पर एक चार तीन एक, इस प्रकार से आपका जो रोल नंबर है ना, बिल्कुल वो भरेंगे। शब्द यानी कैसे, जैसे एक यहाँ पर लिखना, चार तीन, छोटे छोटे साफ सुथरे अक्षरों में ऐसा भर देंगे। शाला का नाम यहाँ पर आ जाएगा, जिस भी स्कूल में आप पढ़ते हो, ठीक है, जैसे शासकीय प्राथमिक माध्यमिक शाला या यहाँ पर डाइस कोड, ठीक है, इस प्रकार से आप भर दोगे। तो ऐसे आपको पूरा यहाँ पर भर देना है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ेंगे इसमें। तो आपको यहाँ से वर्कशीट पर कार्य प्रारंभ करना है। खंड ब हम देख रहे हैं, तो निर्देश के अनुसार परियोजना कार्य आपको करना है। ठीक है, तो सबसे पहला है वसंत पंचम्या सरस्वती पूजस्य चित्र निर्माणम चित्र संस्थाप्य संस्कृते पंच वाक्यानि लिखत। सरस्वती जी का चित्र बनाकर या लगाकर संस्कृत में आपको कितने वाक्य लिखना है, पांच वाक्य लिखना है। तो बच्चों हमने क्या करा है, एक यहाँ पर संस्कृत में अच्छी से हमने यहाँ पर चित्र बना दिया है, या हमारे पास में एक पुरानी किताब थी तो उस किताब से हमने इस चित्र को कटिंग कर कर इसमें चिपका दिया। आपके पास होगी, यदि आप बहुत अच्छा चित्र बनाते हो तो चित्र बना लीजिए। ठीक है, और तो या फिर क्या कर सकते हो आप, इसको आ, मार्केट से ले भी सकते हो, दुकान में जाकर आप सरस्वती जी की छोटी वाली पिक खरीद सकते हो, उसको कटिंग कर कर इसमें चिपका सकते हो। ठीक है, या पुरानी बुकें होंगी उसमें भी आप निकाल सकते हो, क्योंकि हमें वसंत पंचमी जो सरस्वती पूजा हम करते हैं ना, उसका यहाँ पर बारे में वर्णन करना है। पांच वाक्य, तो पहला वाक्य क्या होगा, सरस्वती पूजा हिंदू नाम एक प्रमुख पर्व अस्ति। जो सरस्वती पूजा है हिंदुओं का एक प्रमुख पर्व होती है। ठीक है, बहुत अच्छे से इसको मनाते हैं, शिक्षा की देवी होती है। प्रतिवर्ष माघ मास से शुक्ल पक्ष से पंचमया तीथो जनाः सरस्वती पूजनमोत्सव आर्यन्ते। ठीक है, यानी हम कब मनाते हैं, हर साल माघ में, यानी मार्च में शुक्ल पक्ष, माघ यानी जो माघ महीना होना था उसमें शुक्ल पक्ष की पंचमी तिथि को ये मनाई जाती है, तब सरस्वती पूजन होता है। ठीक है, माँ सरस्वती ज्ञानस्य देवी अस्ति, ज्ञान की देवी है, शिक्षा की देवी है सरस्वती माता। माँ सरस्वती हंस वाहिनी वीणावादिनी शारदे च अनेकानि नामनानि अस्ति। इनके बहुत सारे नाम है, कौन कौन से, एक हंस वाहिनी हो गया, वीणावादिनी हो गया, शारदा हो गया, ऐसे बहुत सारे इनके नाम हैं। ठीक है, तो इन्हें अनेक नामों से जाना जाता है। सरस्वती पूजा वसंत पंचमी रूपेण अपि जायते, वसंत पंचमी के रूप में सरस्वती पूजा को जो है जानते हैं। ठीक है, तो ये पूरे पांच वाक्य बहुत अच्छे से इसको आप लिख सकते हो, बढ़िया से इसको लिख दीजिएगा।
इसके बाद में बच्चों हमारा दूसरा प्रश्न है ब नंबर का, वसंत पंचम वसंत ऋतु प्रकृति सौंदर्य चित्र निर्माणम चित्रम संस्थाप्य संस्कृते पंचवाक्यानि लिखत। ठीक है, क्या करना है, वसंत ऋतु, वसंत ऋतु जो आती है उसका सुंदर प्रकृति का सुंदर जिसमें चित्र हो उसको चिपकाना है, उसको बनाना है या निर्माण भी कर सकते हो, उस पर पांच वाक्य भी लिखना है। वसंत पंचमी में क्या होता है, सभी दूर हरियाली छाई हुई होती है, पक्षी कलरव करते हैं यानी उनकी आवाज़ आती है, बहुत अच्छे डाली पर बैठे रहते हैं, हरा भरा सब कुछ, मन प्रसन्न हो जाता है। बिल्कुल ऐसा चित्र आपको बनाना है। क्या करिए, आपके पास पुरानी बुकों में इसके चित्र आपको मिल जाएंगे प्रकृति का, जिसमें पहाड़ हो, हरा भरा सूर्य दिख रहा हो, पेड़ पौधे दिख रहे हो, पक्षी दिख रहे हो, वो चित्र चिपका दीजिए छोटा सा कटिंग करके, या फिर बना भी सकते हो, आपके पास कलर पेन होंगे उसमें प्रयोग भी कर सकते हैं, मोम के कलर प्रयोग कर लीजिएगा तो अच्छा दिखेगा। पांच वाक्य में सबसे पहला है वसंत पंचमी श्री पंचमी नामना अपि जायते। वसंत पंचमी को श्री पंचमी के नाम से भी जाना जाता है। वसंत पंचमी समय प्रकृति सौंदर्य चरमोत्कर्ष प्राप्नोति। वसंत पंचमी के समय प्रकृति का जो सुंदर वर्णन चित्रण होता है बहुत बढ़िया होता है। तीसरा होगा सर्वत्र रमणीयतायाः दर्शनम भवति। सभी दूर एकदम रमणीय दर्शन यानी मन को जो प्रिय लगे ऐसे दर्शन होते हैं। ठीक है, तो ये आपको लिख देना है। वृक्षेषु नूतन किसल ये रागः राजते। वृक्ष जो है नए नए उसमें पत्ती आती हैं। एषः उत्सव सौंदर्य से रमणीयता है, यह उत्सव सौंदर्य एकदम रमणीय होता है। पुष्पाणाम च उत्सव अस्ति, पुष्पों का भी उत्सव होता है। इस समय फूल, नए नए फूल, नए नए कलियां खिलती है, नए नए पत्ते आते हैं, बहुत अच्छा लगता है। ठीक है, तो ये हो जाएंगे आपके पांच वाक्य। चलिए इसके बाद हम अगला देखते हैं। तो बच्चों अब हमारा अगला प्रश्न है प्रश्न क्रमांक दो, अस्माकं प्रदेश विशेष स्वीकृत निम्नलिखित बिंदुनाम अनुसार कार्य कुरुत। मध्य प्रदेश का जो मानचित्र है उसका निर्माण करना है, या आपके पास होगा चित्र तो उसको कटिंग करके बिल्कुल इस तरीके से चिपका दीजिएगा। ठीक है, मध्य प्रदेश का नक्शा हो जाएगा जो हमारे एमपी का है। ठीक है, इसमें आप इसको बनाकर चिपका सकते हो, बस आपको कुछ नहीं, इसमें बिंदु से भी डॉट से आप इसका निर्माण कर सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर आप इस प्रकार से चिपका दोगे। ये प्रश्न क्रमांक दूसरे का पहले का उत्तर हो जाएगा। तो बच्चों प्रश्न क्रमांक दूसरा है, इसमें हमारा दूसरे का दूसरा, मध्य प्रदेश से महानगराणाम नामानि लिखत। मध्य प्रदेश के महानगरों यानी बड़े बड़े शहरों के नाम लिखना है, जहाँ उद्योग वगैरह हो, औद्योगिक धंधे हो और भी बड़ी बड़ी कंपनियां हो, फैक्ट्री हो, वो चीज़ों के हमें यहाँ पर वो जो है हमारे यहाँ पर हमको शहरों के नाम लिखना है। ठीक है, तो सबसे पहला इंदौर शहर है, औद्योगिक क्षेत्र पीतमपुर इसमें है, भोपाल है, यहाँ पर भी बहुत सारी टेक्निकल चीज़ें हमें मिल जाती है, ग्वालियर है, बड़े बड़े राजघराने स्थित है, और एक है जबलपुर जहाँ पर हमारा हाई कोर्ट स्थित है। ठीक है, तो यहाँ पर आपको इन चीज़ों के नाम लिख लेना है। मध्य प्रदेश के आपको नाम लिखना था, ठीक है, जो महानगर है उनके, तो यहाँ पर चार महानगरों के नाम हो जाएंगे। चलिए तीसरा प्रश्न हम देख लेते हैं बच्चों। तीसरा प्रश्न है, और तीसरा प्रश्न देखने के पहले जितने भी बच्चे चैनल पे नए हैं सब्सक्राइब जरूर करें, वीडियो को लाइक करें, क्योंकि यहाँ पर आपको कक्षा आठवीं के वार्षिक परीक्षा से संबंधित सभी प्रश्नों के उत्तर मिलेंगे। और इसके अलावा आप यदि इसकी पीडीएफ डाउनलोड करना चाहते हैं तो गूगल पर सर्च करोगे W W dot board Jankari dot com, जहाँ पर आपको इसकी पीडीएफ भी अवेलेबल है, या लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहां से जाकर भी आप इसकी पीडीएफ को डाउनलोड आसानी से कर सकते हैं। ठीक है, चलिए तीसरा प्रश्न है, प्रदेशस्य प्राचीन नगराणाम परिचय। प्रदेश के प्राचीन धार्मिक ऐतिहासिक नगरों की आपको सूची बनाना है। तो पहला नंबर उज्जैनी का आता है, दूसरा नंबर धार नगरी का आता है, तीसरा आता है मांडवगढ़ का, चौथा ओमकारेश्वर का और पांचवा भोजपाल, जिसको हम भोपाल के नाम से जानते हैं। ठीक है, तो इस प्रकार से ये पुराने जो नगर है इनके नाम थे, इसी प्रकार से इनको जाना जाता था, तो ये आपको लिख देना है। चलिए आगे बढ़ते हैं प्रश्न क्रमांक अगले की ओर। तो हमारा अगला प्रश्न है प्रश्न क्रमांक चार, मध्य प्रदेश से नदी नाम पर्वत नाम च परिचय। नदियों के नामों की और पर्वतों के नामों की सूची बनाइए। आप जानते होंगे नदियां कितनी सारी है, तो नदी नाम हम लिखेंगे सबसे पहले नर्मदा, दूसरी हो जाएगी चंबल, तीसरी हो जाएगी सोन नदी और अंत में ताप्ती नदी हो जाएगी। ठीक है, तो इस प्रकार से ताप्ती नदी, सोन, चंबल, नर्मदा, आपको इन नदियों के नाम लिख देना है। ठीक है, चलिए आगे हमें पर्वतों के नाम भी लिखने कहा गया है, तो पर्वतों में विंध्याचल पर्वत, सतपुड़ा पर्वत, मैकाल पर्वत और अरावली पर्वत। ये हो जाएगी आपके प्रश्न क्रमांक चार में चार पर्वत हो जाएगी और इसके अलावा चार नदियां। ठीक है, इस प्रकार से उत्तर लिख दूंगे आप सभी। इनमें से नदियों को प्रसिद्ध नदियां है तो जानते ही होंगे, जैसे इसमें से ताप्ती नदी और नर्मदा नदी जो है इसमें स्नान करने बहुत दूर दूर से लोग आते हैं। ठीक है, पवित्र नगरी के रूप में जानी जाती हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो हमारा अगला प्रश्न है प्रश्न क्रमांक पांच, प्रदेशस्य महापुरुषाणाम वीरांगनानाम च सूची निर्माणम कुरुत। प्रदेश के महापुरुष यानी जो एमपी में हमारे महापुरुष जन्मे हैं या जिन्होंने कार्य करे वो, और वीरांगनाओं यानी जो महिलाएं हैं जिन्होंने महापुरुष की ही तरह कार्य करे, उनके नाम आपको इसमें लिखना है। ठीक है, तो महापुरुषा नाम हो जाएगा और यहाँ वीरांगना नाम। महापुरुष नाम में सबसे पहला आजाद चंद्रशेखर, दूसरा कालिदास से हो जाएगा। ठीक है, तीसरा और आप इसमें आपको अच्छे से पता हो तो वो लिख सकते हो। वीरांगना में देवी अहिल्या जो इंदौर की प्रसिद्ध राजमाता के रूप में इनको जाना जाता है, और दूसरा हो जाएगा वीरांगना अवंतीबाई, तीसरा हो जाएगा रानी दुर्गावती। ठीक है, जो मालवा निमाड़ क्षेत्र से आती थी। ठीक है, तो इस प्रकार से बच्चों आज के इस वीडियो में हमने कक्षा आठवीं संस्कृत विषय का वार्षिक परीक्षा का प्रोजेक्ट कार्य वार्षिक मूल्यांकन 2021-22 के लिए देखा। वीडियो को लाइक करना ना भूले, चैनल पे जितने बच्चे नए सब्सक्राइब जरूर करें ताकि आपको आने वाले ऐसे वीडियोस मिल सकें। अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूले। इसके अलावा इसकी पीडीएफ आपको गूगल पर सर्च करेंगे W W dot board Jankari dot com, जहां पर पीडीएफ भी अवेलेबल है इसकी, आप पीडीएफ को भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो बच्चों मिलते हैं ऐसे नए वीडियो में। इसके पहले हम कक्षा आठवीं के बाकी विषयों के भी प्रोजेक्ट कर चुके हैं, हिंदी, अंग्रेजी और गणित के भी। ठीक है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, उस पर जाकर जल्दी से क्लिक कर दीजिए, आपको पूरे वहां पर वीडियो मिल जाएंगे। तो मिलते हैं नए वीडियो में। Thanks for watching.